Hey guys what's up this is Mrityunjay Pandya और गाइस आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में बात करने वाला हूं उन बुक्स के बारे में जो आप लोगों को NEET के प्रिपरेशन के लिए अपने पास रखनी है। मैं बहुत दिनों से बहुत दिनों से मैं कोशिश कर रहा था कि आप लोगों के लिए यार एक शानदार बुक का सेट सर्च करूं, पता करूं कि अगर आप NEET के एस्पायरेंट हो और अगर आप अभी ऑफलाइन पढ़ रहे हो या ऑनलाइन पढ़ रहे हो, अपने घरों से पढ़ रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, यूट्यूब की मदद से कॉन्सेप्ट सीख रहे हो, किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हो, तो कहीं से भी पढ़ रहे हो, लेकिन आप लोगों के पास में ये बुक होना कंपलसरी है, क्योंकि इन बुक्स की मदद से आप लोगों को एक बहुत सॉलिड एडवांटेज मिलेगा। देखो मैं आपको एक बात बताता हूं, अभी जो मैंने पिछले वीडियो एक डाला था उस वीडियो में गाइस मैंने आप लोगों से क्या बात करी थी, मैंने आप लोगों से कहा था कि देखो जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स अभी ऑनलाइन पढ़ रहे हैं हम लोग, इसके अंदर हमारे साथ में क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है, हम लोग एक कमरे में बैठकर अकेले पढ़ रहे हैं। अब हम अगर मान लो तीन घंटे या चार घंटे क्लास अटेंड करने के बाद, कॉन्सेप्ट्स को समझने के बाद हमें ऐसा लगता है कि अरे यार अब तो मजा आ गया, मुझे सब समझ में आ गया, मतलब अब इस बार एग्जाम में मैं रॉक करने वाला हूं, मैं फोड़ने वाला हूं। लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है कि आज अगर जेई एग्जाम की बात करें तो 10 लाख से ज्यादा बच्चे बैठ रहे हैं, मेडिकल एग्जाम्स की बात करें तो भी उसमें लाखों बच्चे बैठ रहे हैं, सीट्स लिमिटेड है, लाखों बच्चे एग्जाम देने वाले हैं। तो यहां तो आप अकेले कमरे में बैठे हो, आपको क्या पता कि चेन्नई में बैठे हुए किसी स्टूडेंट की क्या प्रिपरेशन है और जम्मू में बैठे किसी स्टूडेंट की क्या प्रिपरेशन है, गुजरात में बैठे किसी स्टूडेंट की क्या प्रिपरेशन है और उधर आसाम में बैठे किसी स्टूडेंट की क्या प्रिपरेशन है और मध्य प्रदेश में बैठे किसी स्टूडेंट की क्या प्रिपरेशन है। यहां पर आप खुद प्रिपेयर कर रहे हो। यहां पर क्या हो गया है, हम लोग टेस्ट सीरीज को इतना सीरियसली नहीं ले रहे हैं। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यही है कि हमें सिर्फ हमारे प्रिपरेशन स्केल के बारे में पता है। अगर हम कहीं पर ऑफलाइन जाते तो हमें पता चलता है कि ऑफलाइन में अगर 100 बच्चे आपके साथ में बैठे तो वो 100 बच्चे आपके अंदर एक आग जला देते हैं कि यार जब ये 100 में से मैं 50वें नंबर पर आ रहा हूं तो इंडिया, इंडिया लेवल पे मेरा क्या होगा। तो अगर आप लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हो, ऑफलाइन पढ़ रहे हो तो नो प्रॉब्लम, आप पढ़िए, लेकिन ये बुक्स, ये बुक्स आपके पास में होनी चाहिए और ये बुक्स खुलनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सर ने बताया और खरीद ली और ला के पटक ली। धोखा अपने पेरेंट्स के साथ, अपने साथ, अपने लाइफ के साथ, अपने करियर के साथ धोखा है ये। तो गाइस चलिए मैं आपको कुछ बुक्स के नाम बताने वाला हूं, नाम आपको पीछे भी स्क्रीन पर दिख जाएंगे। एंड आई होप आपको हमारा ये वाला सेटअप भी पसंद आया होगा।
तो सबसे पहले बात करेंगे गाइज हम लोग हमारे बायोलॉजी की बुक्स की। तो एज यू ऑल नो हमारे पास में क्लास 11th और क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी एनसीईआरटी की होनी चाहिए। हमारे पास में एनसीईआरटी सबसे पहले होनी चाहिए और एनसीईआरटी वो बुक है जो सबसे पहले खत्म भी होनी चाहिए। मतलब अगर आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हो तो आपकी पूरी एनसीईआरटी आपको लाइन बाय लाइन पढ़नी है, उसका एक एक क्वेश्चन निपटाना है एक्सरसाइज का, और उसमें प्रेजेंट एक एक एग्जाम्पल, एक एक टेबल, एक एक diagram should be should be hundred percent covered. आपको 100% उसको कवर करना है। उसके बाद आप लोगों को खरीदनी है ट्रूमैन्स बायोलॉजी। ट्रूमैन्स बायोलॉजी ये दो वॉल्यूम में आएगी। ट्रूमैन्स बायोलॉजी अगर आप लोग खरीद लेते हो तो मैं ये मानता हूं कि it is more than sufficient. आप लोग एक्चुअली बायोलॉजी कॉलेज लेवल की पढ़ रहे हो अगर आपके पास में ट्रूमैन बायोलॉजी है। ये थ्योरेटिकल हो गया। अब जब हमें ऑब्जेक्टिव की प्रैक्टिस करनी है तो प्यारे बच्चों ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस के लिए आपके पास में दिनेश ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी नाम की किताब होनी चाहिए। इसके अंदर बहुत अच्छे ऑब्जेक्टिव सॉल्व करे हुए हैं, आपको बहुत अच्छी ये बुक प्रैक्टिस दिलवाएगी। इसके अलावा आपके पास में एस सी वर्मा बायोलॉजी होनी चाहिए। एस सी वर्मा बायोलॉजी अगर आपके पास में ये बुक है तो भी बहुत अच्छी बुक है। और लास्ट बुक जो मैं प्रेफर करवाऊंगा that is biology book by Pradeep publication. Pradeep publication की भी बायोलॉजी बुक आपके पास में होनी चाहिए। लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं कि आपके पास में एक तो एनसीईआरटी कंपलसरी होनी चाहिए, दिनेश ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी आपके पास में कंपलसरी होनी चाहिए। उसके बाद आप चाहें तो ट्रूमैन खरीद लीजिए वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू, इसको मिला के आपका बजट काफी ज्यादा हाई हो जाने वाला है, इसलिए मेरे ख्याल से इतनी बुक्स काफी है। अब अगर आपकी इच्छा है तो आप प्रदीप पब्लिकेशन की बायोलॉजी बुक ले लीजिए, एस सी वर्मा पब्लिकेशन की बायोलॉजी बुक ले लीजिए, और एक और मार्केट में किताब आती है जी आर बी बातला। आप ये पब्लिकेशन की बातला पब्लिकेशन की बुक भी आप लोग ले सकते हैं। नाम आपको दिख ही रहे हैं, आप इन नामों को नोट कर लीजिए। और जो मैंने बुक कंपलसरी बताई है वो है आपकी एनसीईआरटी, आपकी दिनेश की ऑब्जेक्टिव बुक, क्योंकि आपको ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में, प्रैक्टिस करने में मदद करेगी, और Trueman biology volume one volume two, ये कंपलसरी बुक्स है। इसके अलावा अगर आपको ट्रूमैन महंगी लगती है तो मत लीजिए, आप फिर बातला ले लीजिए, आप फिर प्रदीप की बुक ले लीजिए, सब में लेवल सेम है, ट्रूमैन थोड़ी हायर लेवल पर है। बायोलॉजी की बात गाइस हम लोग बात करेंगे हमारे केमिस्ट्री की।
केमिस्ट्री में सबसे पहली बात तो हमारी एनसीईआरटी गीता बाइबल कुरान है। एनसीईआरटी से अच्छी ऑर्गेनिक कहीं नहीं मिलेगी, एनसीईआरटी से अच्छी इनऑर्गेनिक कहीं नहीं मिलेगी, एनसीईआरटी से अच्छी फिजिकल कहीं नहीं मिलेगी। बट स्टिल अगर आपके पास में एनसीईआरटी है और अगर आप एनसीईआरटी के बाद अगर आप चाहें तो आप ओपी टंडन और N Awasthi, OP Tandon and N Awasthi, ये दो अलग-अलग बुक से ओपी टंडन और एन अवस्थी, इन दोनों में से कोई एक बुक खरीद लीजिए फॉर फिजिकल। फिजिकल के लिए आप इन दोनों में से कोई सी एक किताब खरीद सकते हैं। और अगर आप चाहें तो एनसीईआरटी से ही आप फिजिकल निपटा सकते हैं, यानी एनसीईआरटी खरीद लो और फिजिकल उससे निपटा लो। लेकिन अगर आपको और मेहनत करनी है और क्वेश्चंस लगाने तो एन अवस्थी बहुत अच्छी बुक है और एन अवस्थी के अलावा ओपी टंडन में भी काफी, काफी क्वेश्चंस दे रखे हैं। आगे चलते हैं और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की तरफ। तो जैसा मैंने आपसे कहा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए one of the best book है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी आपके पास में होनी चाहिए। लेकिन मास्टरपीस, ऑर्गेनिक की जो मास्टरपीस है वो मेरे लिए है मॉरिसन एंड बॉयड। इतने अच्छे रिएक्शन मैकेनिज्म दे रखे हैं, अगर आपको रिएक्शन मैकेनिज्म 200% करने तो आपके पास में मॉरिसन एंड बॉयड होनी चाहिए। उसके अलावा अगेन क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग के लिए आपके पास में या तो organic chemistry objective, organic chemistry objective by Arihant publication ये होनी चाहिए, या अगेन आपके पास में ओपी टंडन होना चाहिए फॉर प्रैक्टिसिंग। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आप लोगों को अगर chemical bonding, atomic structure and coordination chemistry perfect करना है और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बाकी सारे पोर्शंस परफेक्ट करना है तो आपके पास में concise inorganic chemistry by J D Lee, J D Lee ये बुक आपके पास में होनी चाहिए। एंड प्रैक्टिस के लिए ओपी टंडन। गाइज अगर आप ओपी टंडन के बारे में देखें तो OP Tandon physical, inorganic and organic के लिए हर जगह रेकमेंड की जा रही है। मैं एक बुक, एक पब्लिकेशन और आपको रेकमेंड करूंगा, वो है Cengage publication by K S Verma. K S Verma की सिनगेज पब्लिकेशन की बुक भी बहुत अच्छी है। इवन दो थ्योरी में कुछ माइनर उसमें मिस्टेक्स है जो मैंने पढ़ी है, लेकिन ऑब्जेक्टिव पर्पस से, प्रैक्टिस पर्पस से it is one of the best book. I repeat, it is one of the best book. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं द फिजिक्स, जो सबसे खतरनाक है फिजिक्स। फिजिक्स के लिए सबसे पहले एनसीईआरटी होनी चाहिए, बट जैसा मैंने आपसे कहा कि एनसीईआरटी फिजिक्स की इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगती मुझे, क्योंकि वो बहुत ज्यादा कम शब्दों में ज्यादा बताने की कोशिश करती है। It is not considered as a good book. But अगर आपको थ्योरी चाहिए तो आप एनसीईआरटी को हटाकर आप प्रदीप से पढ़ सकते हो। If you want to study you can study from Pradeep. Pradeep is a good book. Pradeep के बाद आपको एच सी वर्मा सॉल्व करनी पड़ेगी, जो जेई और एडवांस लेवल के स्टूडेंट सॉल्व करते हैं वो हमें भी करनी होगी। हमें ये नहीं सोचना है कि एच सी वर्मा सिर्फ जेई के लिए है। क्यों सोच रहे हो ऐसा? आप NEET स्टूडेंट्स एक बात समझो, आप मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझो, क्योंकि मैं भी बायोलॉजी सेक्शन से बिलोंग करता था, मैंने भी ऑल इंडिया पीएमटी के लिए प्रिपेयर करा, उसमें रैंक मारी। लेकिन मेरी बात समझो, हमारे समय में स्टेट पीएमटी भी होती थी, तो उसके अंदर मेरी आप बात समझो, जब मैं पढ़ता था तो मुझे केमिस्ट्री समझ में आ जाता था, मुझे बायोलॉजी आ जाता था, लेकिन मुझे फिजिक्स पल्ले नहीं पड़ता था। तो मैं क्या सोचता था कि मैं केमिस्ट्री और बायोलॉजी पर फोकस करता हूं, फिजिक्स रहने देता हूं, क्योंकि मैं जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ता था वहां पर हमारी क्लास, अ, जो all India engineering entrance exam A I triple E और जेई मेन वालों के साथ लगती थी। पहले जेई प्री और मेन होती थी और ए आई ट्रिपल ई होती थी। तो मतलब ये बात है 2009-10 की। तो हम लोग साथ में बैठते थे, तो जो फैकल्टी वहां पर पढ़ाते थे वो H C Verma, H C Verma, question H C Verma से कराते थे। और हम सोचते थे यार हम गरीब बायोलॉजी वाले, हमको क्या पल्ले पड़े कि बंदर कहाँ कूदा, कौन सी पुली नीचे लटकी, कौन इलेक्ट्रॉन आगे गया, समझ में नहीं आता था। तो हम उसको छोड़ देते थे और यही हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होती थी। लेकिन मेरे को बाद में रियलाइज हो गया कि नहीं यार एच सी वर्मा सॉल्व करनी पड़ेगी। तो पहले मैंने क्या करा, पहले मैंने प्रदीप से बेसिक पढ़े और फिर एच सी वर्मा सॉल्व करना स्टार्ट करी। अगर आप एच सी वर्मा सॉल्व कर रहे हो तो इसके अलावा और कोई किताब की जरूरत नहीं है। लेकिन, लेकिन मैं आपको एक बुक रेकमेंड करूंगा, that is D C Pandey objective physics. D C Pandey objective physics, it is one of the greatest book of physics, आप इसे जरूर सॉल्व करें। देन अगर आप लोगों को, अ, मैकेनिक्स और रोटेशनल डायनेमिक्स पढ़ना है तो आपको प्रमोद अग्रवाल की बुक खरीदनी होगी, that is objective physics by Pramod Agarwal, ये बहुत अच्छी बुक है। देन उसके बाद अगर आपको optics, waves and electromagnetism perfect करना है तो आप लोगों को fundamentals of physics by Halliday, Resnick and Walker, ये बुक खरीदनी है। नाम आपको दिख ही रहे होंगे, ये आपको खरीदनी है। एंड फाइनली आयरडॉफ, ई आयरडॉफ की आपको जनरल फिजिक्स की एक किताब लेनी होगी। इन बुक्स में से आप कोई सी भी बुक को फॉलो कर सकते हैं फॉर योर फिजिक्स प्रिपरेशन। अब गाइस इतनी बुक्स के अलावा ऑनलाइन तीन तीन चार चार घंटे के पढ़ने के अलावा या किसी ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ने के अलावा या अपने यूट्यूब पे पढ़ने के अलावा आप अगर इन बुक्स को सॉल्व करने बैठोगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की, तो आपको दिन में लगभग छह से आठ घंटे तो इसी में चले गए। तो गाइस अभी एक ऐसा टाइम पीरियड चल रहा है कि अभी हमारे पास में जुलाई चल रहा है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल एंड नेक्स्ट ईयर मई, मतलब लगभग आपके पास में अभी 10 से 11 महीने हैं। जो ट्वेल्थ का बच्चा अगर ये वीडियो देख रहा है तो 12 महीने तुम्हारे पास में अप्रोक्सीमेट है, अपने स्टडिंग आवर्स को बढ़ा दो। और जो इलेवेंथ का बच्चा देख रहा है, बेटा आपके पास में अभी एग्जैक्टली दो साल है, अगले साल 2022 की अगर आप NEET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके पास में अभी टोटल टोटल दो साल है। तो आप लोगों को अभी से इन बुक्स को खरीदना है, पढ़ना शुरू करना है। और जो बच्चों की NEET आने वाली है 2021 में, आप लोग जनवरी में एक किसी भी रैंडम कोचिंग इंस्टीट्यूट की, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट हो, उसकी टेस्ट सीरीज खरीदनी है। टेस्ट सीरीज खरीदने की वजह से क्या होगा, अपने ग्रेविटी पर भी टेस्ट सीरीज चल रही है, ग्रेविटी पर भी हम लोग केमिस्ट्री की टेस्ट सीरीज चला रहे हैं जो अभी सैटरडे को फर्स्ट टेस्ट होने वाला है। अगर आपको नहीं पता है तो आप ग्रेविटी सर्कल चैनल पर जाकर उसकी डिटेल ले लेना। तो ये जो टेस्ट सीरीजेस हैं ये आपकी रैंक, आपका प्रिपरेशन स्केल, इन बुक्स से आपने कितनी प्रैक्टिस करी है, इसका टेस्ट फॉर्म में आपको हेल्प मिलेगी। तो आपके पास में टेस्ट सीरीज फाइनली होनी चाहिए। किसी भी रैंडम कोचिंग इंस्टीट्यूट की आप चाहे तो ग्रेविटी की ले लीजिए, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं है उसका। या आप अगर कहीं से पेड लेना चाहें तो आप पेड ले लीजिए, तो ये आपको आपके प्रिपरेशन स्केल के बारे में बताएगा। तो गाइज ये होनी चाहिए हमारी स्ट्रेटेजी NEET के लिए 21 और 22 के लिए। तो आई होप आपके लिए वीडियो काम का होगा। वीडियो पसंद आए तो एक बार ध्यान से देख लेना, सारी बुक्स के नाम अपने पास में नोट कर लेना, शेयर करना चाहो अपने फ्रेंड्स के साथ तो जरूर शेयर करना, और कमेंट सेक्शन में मैं आप मुझे और बताइए कि आप मुझसे किस टाइप के videos चाहते हैं, क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटेजीज बनवाना चाहते हैं, तो वो मैं videos आप लोगों के लिए प्रिपेयर करता रहूंगा। आप लोगों को जितना हो सके मैं गाइड करूंगा, जितनी स्ट्रेटेजीज हो सके बनवाऊंगा, ताकि आपका ध्यान इन फिजूल की स्ट्रेटेजीज बनाने में, बुक सर्च करने में ना जाए। जो आप एनर्जी बुक सर्च करने में और स्ट्रेटेजी प्रिपेयर करने में लगाओगे, उतने टाइम में अपन एक चैप्टर के 15 से 20 ऑब्जेक्टिव, 30 ऑब्जेक्टिव और कर सकते हैं। तो उस टाइम को वेस्ट मत करो, उस टाइम को पढ़ाई में लगाओ, बाकी सब चीजों के लिए मैं हूं। तो that's all for today, bye bye, have a great day guys, see you.